क्या आप नहीं चाहते कि लोग आप में हमेशा उतने ही इंट्रेस्टेट रहें जितना वो पहले आप में इंट्रेस्ट दिखाते थे क्या आपको लगता है कि भाई ये वेक्ती जो पहले मेरे में इतना इंट्रेस्ट दिखाता था all of sudden इसका interest मुझ में कम होता चला जा रहा है किस वज़े से हो रहा है कैसे मैं इस interest को वापस उसी अवस्था में ले आऊं जो पहले हुआ करता था पहले जो रास रंग हमारा होता था एक जो frequency मैच होती थी जो sink में हमारी चीज़ें होती थी आजकल वो बात ही नहीं रही उस sink को हम कैसे भरकार रख सकते हैं इसी वीडियो में मैं आपको कुछ एक एक ऐसे गूर रहसे वाले simple एकदम साधारन टिप्स दूँगा जिनको अगर आप अपनाएंगे तो जीवन परियंत विक्ति आप में interested रहेगा आपका interest ओमर वर वैसा ही रहेगा उस विक्ति में और उस विक्ति का आप में जैसा आप चाहते हैं चलिए इसको ऐसे समझते हैं कि हमारे friend circle में हम अकसर देखते हैं कि कोई X विक्ति कोई भी विक्ति होता है जब वो आ रहा होता है तो हम उस समू में अकसर एक ग्रुप में ही बात करते हैं यारे यारो आएगा फिर वही बाते हैं उसके फिर वही excuse थोड़ी बाते हैं इधर की करेगा उधर की करेगा इसका मतलब क्या है उस विक्ति की personality पूरी तरह exposed है उसमें लोगों का interest है ही नहीं देखा जाए तो उसके जितने dimension हो सकते हैं उसके character के उसके behavioral aspect सारे के सारे सब के सामने खुले पड़े हुए हैं क्योंकि वो ऐसी हरकतें करता है वो ऐसी चीज़ें करता है जो की बहुत ज़ादा predictable है क्योंकि वो repetition करता है उन चीज़ों की समझ रहे हैं आप मेरी बात कि वो वही व्यवार करने वाला है जो लोग सोचके बैटे हैं जो कई वर्षों से कई बार से repeatedly वही व्यवार वही शब्दों का चैन वही sentences, वही चीज़ें वही भाव विन्यास वो प्रकट करता रहता है तो लोगों का interest उसमें क्यों रहेगा भाई लोगों को मालूम है कि यार ये इतना predictable है ये चारों तरफ से हमें मालूम है ये ज़्यादा से ज़्यादा इधर तक जाएगा कम से कम इधर तक जाएगा इसकी पूरी range हमारे सामने खुली किताब की तरह पड़ी हुई है तो obviously बात है कि उस विक्ती में कोई interest नहीं रहेगा किसी का भी अब ज़रा ये भी समझ लेते हैं कि भाईया ऐसा होता क्यों है क्या गलती करता है विक्ती जिसकी वज़े से वो इतना ज़्यादा overexposed हो जाती है उसकी personality और क्या नहीं करना चाहिए इसी चीज से हमें बचना है कहा जाता है बंद मुठी लाग के खुल गई तो खापके ये point यहाँ पे implement होता है लोगों में आपका interest तब तक रहेगा जब तक कि आप चीजों को छुपाना जानते है आप दबाना जानते है कि मुझे react नहीं करना है हर situation में मुझे जो चीज मुझे से पूछी नहीं जा रही उसका भी जवाब मुझे ये सोच के नहीं दे देना है कि ये मेरे बारे में ये सोच रहे हों के अक्सर होता यह है कि हम दूसरे को प्रेडिक्ट करने लगते हैं कि भाई ये मेरे बारे में ये सोच रहा होगा उसके अनुसार हम अपना माइंड सेट बना लेते हैं कि भाई या मुझे जवाब पहले से तै कर लिया मैंने दिमाग में अब मैं जाते से ही यह जवाब देना लगूँगा क्योंकि वो मेरे बारे में ये सोच रहा होगा 99.9% टाइम वो वेक्ति ऐसा नहीं सोच रहा होता है तो उसका सिंपल सा लॉजिक है भाई सिंपल सा रूल है बंद मुठी लाग की खुल गई तो खाकी सूत्र को अपने जीवन में उतार लीजिए बिलकुल अंदर तक इसकी प्रैक्टिस कीजिए बार बार बिलकुल गूर सकते है ये कि मुठी को हम खोल देंगे तो लोगों को मालुम है आपके हाथ में कुछ नहीं है भाई ये तो खाली बढ़ा हुआ हाथ और किसी के सामने हम मुठी बंद करके रखते है तो हमेशा उसमें क्यूरियोसिटी रहेगी कि यार ये जब से आया इसकी मुठी बंद है इसके पास कुछ तो ऐसा खजाना है कुछ तो ऐसी मुलिवान चीज है जो इसके पास है और ये मुठी नहीं खोल रहा है इसका मतलब कुछ बहतरी इन चीज इसके पास है तो यही हमें अपने सुभाव में ये इल्यूजन हमेशा रखना है चाहे विक्ति कितना भी करीब क्यों नहो चाहे कितना भी खास क्यों नहो भाई ये जब तक सीक्रेसी आप मैंटेन करेंगे चीजों की तब-तब सामने वाला आपके अंदर इंट्रेस्टेट रहेगा जिस दिन आपने मुव मुठी खोल दी उसका इंट्रेस्ट समाप तो जाएगा नहीं यार ये तो कुछ था ही नहीं तो इस चीज़ को हमेशा अपनी लाइफ में इंप्लिमेंट कीजिए इसकी बार-बार प्रैक्टिस कीजिए अपनी इसको ज़्यादा मत यूज कीजिए बलकि कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए जिससे आप ओवर एक्सपोज नहों आप में इंट्रेस्ट लोगों का यूहीं बरकरार रहे और हमेशा एक फ्रेस इंट्रेस्टिंग परसन आप बने रहें दूसरा मैं तो पूर्ण सूत्र जो पहले सूत्र में मैंने उसका हिंट दिया था अपनी जबान को थोड़ी सी लगाम दें अपनी जबान को लगाम देना सीखें जब तक जबान आपकी खामोश नहीं रहेगी तब तक लोग ये समझेंगे कि यार ये तो वाचाल है ये तो वर्बोस है वंदा यार ये बोलता ही रहता है जब देखो तब बोलता ही रहता है यह सब चीजें जो है न इसने आप जो ओवर एक्सपोज होते हो ना उसमें सबसे महत्पूर्ण काम आपकी जबान का है इसको प्रैक्टिस करना अपनी जबान को शांत रखने की प्रैक्टिस करना बहुत मुश्किल काम है सुनने में जितना यह आसान लग रहा है ना आपको उसे करने में उतनी कठना ही होती है एक लंबा अभ्यासी है आपको लंबी प्रैक्टिस चाहिए जिसकी बाद आप अपनी जबान पे लगाम लगाना सीख पाएंगे मौन जो रहता है चुप रहना कई चीजों का आंसर उससे हो जाता है मैक्सिम्म चीजों में आपको अपना व्यू देने की पॉइंट अव व्यू देने की अपना दृष्टिकों अपनी नॉलेज और अपना ग्यान बगारने की ज़रूरत नहीं होती और लोगों को वह चाहिए भी नहीं आपसे लोग चाहते हैं आप उनकी बात केवल सुने इत्विनान से सुने आपके व्यू की कोई जरूरत नहीं है भाई दुन्या में सब लोगों के पास दिमाग है तो अपना दिमाग घुसेड के ना उस बात का आन मलीदा मत बनाइए उसका हलूआ मत बनाइए रायता मत फैलाइए मैक्सिमूम जगे पे कम से कम शब्दों में जो बात की जा सकती कम से कम शब्दों में जिस चीज़ को समाप्ट किया सकता है वो आपको ये सीखना पड़ेगा अगर जहां हाँ या नहीं कहके काम चल जा रहा है उसमें ओवर एक्स्प्लेइन करने की कोई ज़रूरत नहीं है ज़्यादा ओवर एक्स्प्लेइन करोगे लोगों में आपका इंटरस्ट बिल्कुल स्वाप तो जाएगा यार इससे क्यों पूछें यार अभी ये फिलासिफ दी डिसीजन ले लिता हूं तो लोग आपसे कटने लगेंगे तो इंटरस्ट की तो बात बहुत दूर की है लोग जब आपसे कटने लगेंगे दूर रहने लगेंगे तो उस चीज़ को क्यों करना है भाई थोड़ा सा काम कीजिये डेली रूटीन में आदर डालिये कि और आप डॉमिनेट कर रहा है अपनी वाइस से तो उसको पेन होगा सामने वाले प्राणी को ना बहुत पेन होगा कि यार और वो चीज उसके अंदर घुश जाएगी उसके दिमाग में हमेशा की इसमरती में घुश जाएगी कि यार पिछली बार जब यह ऐसे इंसिडेंस मुझे परिशानी हुई थी और मैं इससे सलाह लेने की कोशिश की थी तो इस बंदे ने मुझे ओवर्रेक्ट किया था यार इतना हार्श इसने बोला था तो उस मेमोरी के बेस फे वो नेक्स टाइम आपसे बात करने से पहले ना दस बार सोचे का इसी लिए म्रदुलत वाला शब्द तो नहीं क्योंकि आपकी भावनाय अच्छी हो सकती हैं मैं मानता हूं कोई भी विक्ति किसी का दिल नहीं दुखाना चाता आपकी भावनाय अच्छी हो सकती हैं लेकिन आपकी टोन आपका कहने का लहज़ा और शब्दों का चैन इन तीनों चीजों से मिलके हो सकता है वो बात वहां तक पहुंची नहीं रही जो पहुंच रहा है वो बहुत ज़्यादा खतरनाक है और वो आपके लिए एक अलार्मिक पोजीशन है कि भाई आप डेंजर जोन में जाते चले जा रहे हो इसलिए शांती रखिए हूं हां ना नहीं से जब आप काम चल सकत है और सामने वाला चाहता ही नहीं है कि आपसे बहुत ज़्यादा वो बातें करें केवल एक श्रोता की आउशकता है उसको तो श्रोता बन जाईए ना भाई एक अच्छा श्रोता बनना इसकी पहली सीड़ी है जब आप एक अच्छा ओडियंस बनेंगे तब आप अच्छा स्पीकर बन पाएंगे बिना सीखे समझे चीजों को आप बहुत अच्छे वक्ता तो वैसे भी नहीं बनने वाले तो नाहक अपने ग्यान को मत उड़े लिए अपनी जबान को थोड़ा सा आराम दी या करिए जिससे आप में लोगों का इंटरस्ट बना रहेगा समझेंगे कि हाँ यार ज्यादा सदा पॉपलर होंगे आप और लोग बाग चाहेंगे हाँ यार वो बंदा है तो बंदी तो हच्छी है उसके पास जब भी जाओ कम से कम वो बात तो इत्मिनान से सुनती है भले सी ठीक है यार नौलेज वालेज तो ठीक है वो कोई गाइडेंस नहीं सलाह नहीं देगी लेकिन यार वो कम से कम बात सुनेगी धहरे तो बढ़ाएगी कम से कम सांतों ना तो देगी तो भाई ऐसे लोगों की ज़रूरत हर विक्ति को होती है और वो विक्ति हमेशा आपमें इंटरस्ट दिखाता रहेगा देखिए फिजिकल एपिरेंस आपकी मोहकता एक समय के बाद ढलनी है वो फिजिकल चीजे ना बहुत दिनों तक आपको एट्रेक्टिव और इंटरिस्टिड बनाए रखने में बहुत ज़्यादा दिनों तक आपका साथ नहीं दे सकती है अल्टिमेटली खेल यहां से शुरू होता है सारा खेल जो है और यहां स संबंद आगे जाके मधूर होते हैं और जीवन परियंतर मधूर रहते हैं अगर आप सोचेंगे कि केवल आपका बाहरी आडमवर और बाहरी एपिरेंस ही अपीलिंग लगेगी इस वज़े से ही आप में वो इंटरेस्ट रहेंगे तो भाई यह आपकी बेवकूफी है बाह बाकी सारी चीज़ों से जो भी मेकप वेकप या बाकी चीज़ों से आप अपनी पोशाक से अट्रेक्ट कर सकते हैं और अपना इंटरेस्ट जगा सकते हैं लोगों में लेकिन वो कितने दिनों तक एक बार दो बार तीन बार वो चीज़े चल जाएंगी लेकिन वो जीवन परेंद्र नहीं चलने वाली जीवन के जो रिष्टे होते हैं, रिलेशन्शिप जो होती हैं वो भावनाओं से चलते हैं फीलिंग से चलते हैं, ट्रेस्ट से चलते हैं अगर वो चीजें स्ट्रॉंग नहीं हुई तो लोग आप में इंट्रेस्ट खोने लगेंगे और जो मैंने दो महत पूर्ण एक बहुत सिंपल मैथेड्स बताएं हैं रूल्स बताएं हैं मैं कहूं तो बलकि फंडामेंटल चीजें बताएं उन पर अगर आप काम करेंगे जीवन परेंद्र आप में लोग इंट्रेस्टेड रहेंगे और कोई भी आप से दूरी नहीं बनाना चाहेगा चलिए आगे बढ़िए